हालांकि GSP को ऑफिशियली रिटायर हुए एक साल से ज़्यादा हो गया है और उनकी लास्ट फाइट तीन साल पहले थी, लेकिन जब भी वो कोई स्टेटमेंट देते हैं वो हमेशा न्यूज़ बन जाती है। अगर आपको याद होगा कि GSP ने कहा था कि वो ट्राई कर रहे थे जिससे पहले कि उन्होंने ऑफिशियली उन्होंने कहा कि ही इज़ रिटायर्ड, कि उनका लास्ट मैच हो खबीब के अगेंस्ट। खबीब उस टाइम पे अवेलेबल नहीं थे और उस टाइम पे इवन डेना वाइट ने भी इतनी कोशिश नहीं की। अभी जो कंडीशन चल रही है, खबीब के फादर जिनकी कुछ महीने पहले डेथ हो गई थी, उनकी इच्छा थी कि खबीब के अभी दो मैच बाकी हैं। पहला मैच जो कि अभी वो लड़ने वाले हैं अक्टूबर 24 को, और दूसरा मैच जो कि अभी पता नहीं है। उनके कॉन्ट्रैक्ट में ये लास्ट टू मैचेस हैं। उनका रिकॉर्ड है वो 28 विन ज़ीरो लॉसेस, तो वो चाहते थे कि 30 विन और ज़ीरो लॉसेस के के बाद वो लड़ना छोड़ दें, वो अपना फाइटिंग से रिटायरमेंट ले लें। GSP क्योंकि ऑल टाइम ग्रेटेस्ट हैं, उन्हें आर्ग्यूबली कहा जाता है कि the best welterweight champion of all times, और अब तो उनका रिकॉर्ड अनबीटन है। uh, अब GSP का जो कल इंटरव्यू था उसमें वो बता रहे थे कि अगर वो वापस आते हैं फिर से एक बार तो वो सिर्फ खबीब खबीब के लिए वापस आएंगे, सिर्फ एक मैच के लिए। जनरली होता ही हो ये है कि जब अगर खबीब जीतते हैं ये नेक्स्ट मैच जो कि उनका है justin gaethje के अगेंस्ट अक्टूबर 24 को, तो वो उनके पास चैम्पियनशिप होगी। तो क्वेश्चन ये उठता है कि क्या GSP फाइट करेंगे खबीब से बिना किसी बेल्ट के, क्योंकि एक चैम्पियन के लिए मैच मैच खेलना या एक मैच लड़ना बिना किसी बेल्ट के लिए, जबकि वो खुद चैम्पियन है, बहुत ही अजीब होगा। दूसरी बात यह है कि GSP को लगता है कि जब वो डाउन आएंगे वेट कैटेगरी में, क्योंकि वो वन नेचुरली 170 पाउंडर हैं, और उन्होंने कहा था कि अगर मैं नीचे आता हूँ वेट कैटेगरी में तो हो सकता है कि मेरा परफॉर्मेंस इंपैक्ट करे। वो अभी भी श्योर नहीं है कि क्या मुझे जाना चाहिए, लेकिन अगर यूएफसी उन्हें ऑफ़र करती है और उन्होंने कहा कि अगर सारे तारे सितारे अलाइन होते हैं, सारे मेरे फेवर में होते हैं, तो मैं ज़रूर एक बार और वापस आऊँगा और एक बार ज़रूर लड़ूंगा। ये एक फैंटेसी फ़ाइट है। जो लोग यूएफसी को बहुत टाइम से देख रहे हैं या जो नए फैंस वो जानते हैं कि खबीब इस टाइम पे pound for pound best fighter हैं। GSP जब वो एक्टिव थे उनसे अच्छा फाइटर कोई था नहीं। उनकी स्ट्रीक वेल्टरवेट डिवीजन में as a champion to defend his title वो one of the best series थी। उसके बाद भी जब वो वापस आए थे फ्रॉम his first retirement चार साल बाद, आज से तीन साल पहले, यानी कि पहले वो थे रिटायर सात साल पहले, he took a gap of four years, वो अब वापस आए थे। उसके बाद इन्होंने जो फाइट थी उनकी अगेंस्ट माइकल बिस्पिंग, वो थी मिडिल वेट कैटेगरी में, और उसमें उन्होंने उनसे वो फाइट जीती थी।
यानी कि वो अपनी वेट कैटेगरी छोड़ के 170 छोड़ के वो आगे आए थे 185 में। अब उनके लिए ये कहना कि थोड़ा सा मुश्किल होगा मुझे नीचे जाना, क्योंकि कभी भी इससे पहले वो इससे 170 से नीचे कभी गए नहीं हैं। ऐसा पहली बार होगा ऐसा अगर होता है तो। उन्होंने साफ साफ कहा कि उन्होंने काफ़ी टाइम से वेट कट नहीं किया है, सो वो श्योर नहीं है कि अगर वो नीचे आते हैं तो उनका परफॉर्मेंस सेम रहेगा या या इम्पैक्ट करेगा। मैं पर्सनली इस फाइट के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। Khabib pound for pound best champion, GSP the old guard in a way, because अगर आप उनकी आप स्टेट्स देखें, GSP की एज है थर्टी नाइन और वो उन्हें खुद कह रहे थे कि वो कभी नहीं लड़ेंगे वंस ही हिट फोर्टी, चालीस साल के बाद वो मैच कभी नहीं खेलेंगे। तो ये अगले कुछ महीने या अगले एक साल के अंदर अंदर ये मैच हो सकता है। Khabib thirty two years old, weight category देखें तो obviously G S P one seventy pounder, Khabib one fifty five pounder, height almost same है, reach G S P has better reach और रिकॉर्ड ऑलमोस्ट सेम ही है। जो दो लॉसेज हैं GSP की, उनमें से एक लॉस नॉकआउट थी जिसमें वो अपना टाइटल हार गए थे मैट सियरा से, एंड उसके बाद फिर से उन्होंने अपनी टाइटल उन्होंने वापस जीत लिया था। जो दूसरी हार हुई थी उनकी वो हुई थी अगेंस्ट मैट ह्यूज, और अगेन उन्होंने री मैच में मैट ह्यूज को हरा दिया था। अब क्वेश्चन ये उठता है कि क्या चीज़ें चाहिए इस मैच को रियलिटी में लाने के लिए। पहली चीज़ चाहिए खबीब ये नेक्स्ट मैच जीते, जो कि अक्टूबर ट्वेंटी फोर्थ को है। दूसरी चीज़ चाहिए कि यूएफसी अप्रोच करे GSP को कि ये वेट कैटेगरी है, अगर हो सकता है कि ये अगर ये मैच 155 पे ना हो तो शायद ये 160 165 में हो, बीच में कहीं पे। यूएफसी की हिस्ट्री कहती है कि, डीना वेट की हिस्ट्री कहती है कि वो थोड़े से हिचकते हैं जब वो कैच वेट फाइट होती है। कैच वेट कैटेगरी वो होती है जो सैंक्शन नहीं है, ऑफिशियल नहीं है, लेकिन बिकॉज ऑफ कुछ कंडीशन की वजह से वो लड़ी जाती है। GSP ने इशारा किया कि अगर वो फाइट इन दोनों कैटेगरी के बीच में होती है, यानी कि 155 और 170 के बीच में, जैसे कि 160 या 165, तो हो सकता है कि वो फाइट नॉर्मल ग्राउंड पे हो, इक्वल ग्राउंड्स पे हो। यानी कि उनका कहना है कि अगर वो वेट कट कर, करेंगे भी तो इतना बड़ा वेट कट नहीं होगा कि उनका परफॉर्मेंस डिमिनिश हो जाए। मेरे लिए ये बहुत बड़ी फाइट होगी और मुझे पूरा विश्वास है कि अगर ये फाइट होती है तो ये बहुत सारे वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ सकती है।